प्यारे बच्चों, हवाई जहाज़ को देखकर आप समझ गए होंगे हमें कहाँ जाना है। जी हाँ, अब हम एयरपोर्ट पर जाएंगे, जिसे हिंदी में हम हवाई अड्डा कहते हैं। जो दृश्य आपको नज़र आ रहा है वो हवाई अड्डे का है। यह एक वायु मार्ग है। एक देश से दूसरे देश आने जाने के लिए हवाई जहाज़ का उपयोग किया जाता है। इस चित्र में एक इमारत पर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का फलक दिखाई देता है। फलक के ऊपर रंग बिरंगे झंडे लहरा रहे हैं। हवाई अड्डे में एक बड़ी इमारत दिखाई देती है। इमारत के बीचों बीच दो छोटे प्रवेश द्वार हैं। इमारत के दोनों ओर दो बड़े प्रवेश द्वार हैं। इन प्रवेश द्वार पर दो पुलिसकर्मी बंदूक लिए खड़े हैं। इमारत के आगे अनेक गाड़ियां खड़ी नज़र आती हैं। हवाई अड्डे से जाने के लिए और हवाई अड्डे तक आने के लिए इन गाड़ियों का उपयोग होता है। इमारत के पीछे हवाई जहाज़ को खड़े रहने के लिए बड़ी जगह है। हवाई जहाज़ के पास ही कुछ गाड़ियां खड़ी हैं। वहाँ एक सफ़ेद गाड़ी नज़र आती है। इस गाड़ी में सीढ़ियाँ होती हैं। हवाई जहाज़ से यात्रियों को नीचे उतारने के लिए इस गाड़ी का उपयोग होता है। यहाँ कुछ अन्य गाड़ियाँ भी खड़ी हैं, जैसे दमकल की गाड़ी, पुलिस गाड़ी, एम्बुलेंस की गाड़ी। किसी भी संकट की स्थिति से निपटने के लिए इन गाड़ियों का उपयोग होता है। हवाई अड्डे पर ऊंची इमारत दिखाई देती है, उसे कंट्रोल टावर कहते हैं। इस कंट्रोल टावर से हवाई जहाज़ के आने जाने को नियंत्रित किया जाता है। कंट्रोल टावर में एक कंट्रोल रूम होता है। इस रूम से उड़ने वाले जहाज़ और उतरने वाले जहाज़, इन दोनों को दिशा दिखाने का काम होता है। हवाई जहाज़ जिस स्थान पर उतरते हैं और उड़ान भरते हैं उसे हवाई पट्टी कहा जाता है। यहाँ पर एक हवाई जहाज़ उड़ान भरता दिखाई देता है। इस उड़ान भरते जहाज़ को देखकर ऐसा लग रहा है जैसे हम भी इस जहाज़ में सवार हो गए हों। हवाई अड्डे पर एक सूचना फलक भी लगा है जिस पर लिखा है, धूम्रपान मना है। उसी तरह यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए लावारिस वस्तुओं को हाथ न लगाएं, यह संदेश लिखकर यात्रियों को सावधानी बरतने को कहा गया है। कुछ इस तरह का दृश्य हमें हवाई अड्डे पर दिखाई देता है।